नमस्कार दोस्तो आज हम Video 2 MP3 Converter इस एप के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तो यह वह तासान एप्लिकेशन है इसमें हम Audio Cutting Video Cutting देखने वाले हैं और इस एप में सबसे महत्वपूरुन फीचर यह है कि आप इसमें Video 2 Audio Convert कर सकते हैं चलो देखते हैं अब इसमें पहले का फीचर आडियो कटर में क्या क्या है अब दोस्तो आडियो कटर में हम जो भी Audio P क्लिक करते हैं तब वह Audio Clip हमारे सामने इस तरह आ जाती है और यह आने के बाद अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ यह देखो यह जो Audio Clip है अपना इसमें अब हम उपर का जो एरो है वहां से एड़्जस करते हैं और उपर हमें यह जो कुछ सेकन दिखाई दे रहे पाज, दस, बंद रहे यह हम यह राइट साइड में जो प्लस और मैनस का लोगों है वहां पर बढ़ा सकते हैं और कम कर सकते हैं और बढ़ाने के वजह से हमें यहां पर जो Audio Clip की जो डिस्टन से वो बढ़ जाता है और बढ़ने के बाद हम यहां पर अच्छी तरह से एड ज्यादा कर सकते हैं और यह कम यह ज्यादा करने के बाद हम यहां पर यह सेट करते हैं अगर मुझे यहां पर इस पूरे वीडियो का इतना ही पार्ट चाहिए तो हम यहां पर वह सेट करके कट कर सकते हैं अब मैंने यह पर यह पार्ट सिलिट कर लिया है और सिलिट करने के बास नीचे के राइट साइड में यह का साइन है और यह साइन पर मैं क्लिक करता हूँ यह क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेव का नाम ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर हम नेम की जगह पर अपना नाम डाल कर भी सेव कर सकते हैं अब मैं यहाँ पर सेव कर रहा हूँ यह देखो दोस्तोक क्लिक करते ही सेव हो गया और हम अगर प्ले करके देखना छाते हैं तो प्ले करके देख भी सकते हैं वेसे हम दोस्तों यहाँ पे इसी ओडियो जो अपने रेकोड किया है इसके बाजू में थ्री डॉट्स है थ्री डॉट्स प्लिक करने के बाद अपने को प्ले, इन्फो, शेर, डिलीट और कट के ओप्शन दिखाईज देते हैं यह हो गए अब यह ओडियो कटर जो पहला ऑप्शन है उसके फीचर्स अब हम दोस्तों हम वीडियो कटर का दुसरा ऑप्शन देखने वाले है यह भी बहुत आसान अप्लिकेशन है फीचर्स है इसमें हम यह जो सब रेकोडिंग दिख रहे है वीडियो की जितनी भी हमारे मो डाउनलोड की है जो पुरानी वीडियो है सब जो चाहिए वो हम यहाँ पे इडिट कर सकते हैं देख सकते हैं अब उनके हमें जितना भी वहाँ क्या डाटा कट करना है वो कट कर सकते हैं अब दोस्तों देखो यहाँ पे हम मैं आपको एक वीडियो कट करके दिखादा वहां पर हमें second दिये गई है। वहम यहाँ पे minus, plus में कम यह जादा कर सकते है। या manually हाथ से भी address कर सकते है। यहाँ से जितना भी है हम play करके देखते हैं अभी। Play करने के बाद हमें पता चलता है हम यह कहा रूखना है और हम वहां तक address कर सकते हैं। और उसके बाद फिर जो जितना डिस्टंस है वहाँ पर हम जाके रूप के वह भी देख सकते ही, एक बार चेक कर सकते ही, चेक करने के बाद पूरा भाहा तक एड्जेस कर सकते हैं, और एड्जेस करने के बाद हम ये कट कर सकते हैं, कट पर क्लिक करती ही हमारा स्य हो गया है, हमने cut care किया था अब वो पुरा save हो गया है पुरा save हो गया यहां पे देखो दूस्तों वेसे ही हम अब यहां पे क्लिक करके देखते ही जो तीन डॉट दिये है यहां पे वहां पे play, info, rename, share, delete, video to mp3, video cutter के option आ रहे है अब हम यहां से back आते हैं बैक आने के बाद हमारा सबसे महिद्वपूर्ण जो feature से इस app का वो है video to audio converter हमारे पास जो भी video है रहते हैं वो video को हम video से audio mp3 में convert कर सकते हैं इस application की यह सबसे बड़ी खासियत है यह देखो अब देखते हम यहां पे यह देखो दोस्तों यहां पे हमें जो देख रहे हैं सभी हमारी video clip से यह जितनी भी video clip से यहां से हम सभी video का audio में convert कर सकते हैं यहां पे तीन video है और तीन video में जो पहला video है वो है जो waterfall रहता है waterfall का video है अब इस waterfall में जो पानी का आवाज है sound है वो sound मुझे convert करना है और मेरे दूसरे वीडियो के लिए मुझे यह sound लगाना है तो मैं यह इस वीडियो से यह sound convert करके MP3 में convert करूंगा और जो मेरा दूसरा वीडियो है उसमें लगा सकता हूँ इसलिए इस application की सबसे बड़ी एक हासी है दे कि वीडियो से आवाज निकल कर हम हम दूसरे वीडियो को लगा सकते हैं यहां से convert करके जो देखते हम यहां पे अब यह मेने से पूरा का पूरा मुझे जो sound है जो waterfall का sound है वो मुझे convert करना है अभी मैं यहां पे नीचे हमें convert option देख रहा है क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद तुरंत यह convert हो जाएगा देखो आप कि processing हो रही है यह देखो successfully convert हो गाए अब हम उसे play करके देखते यह देखो दोस्तों हमारा यह पूरा sound convert हो गाए है इसी तरह हम दूसरे भी जितने भी अपना हमरे पास वीडियो है हम सब के सब इसी तरह video to audio convert कर सकते हैं अब हम यहां से back आते हैं यह देखो यह हमरे इस app की खासिया थे दोस्तों अगर आपको यह application पसंद आया हो तो like, share और subscribe जरूर करना इस application के link मेंने description ने दी गई है धन्यवाद